Hello guys, welcome to the channel, my name is Rohit, so आज हम शुरुआद कर रहे हैं आपके computer section की for the upcoming जमुन किशमीर पूलीस constable exam, GS की series आपके लिए यूटीब चैनल पर प्रोइड किये जा रहे है, now I am going to start the computer section as well, आज हम करेंगे computer terminologies, जो आपका पहला, you know, इस लेवस का पहला topic mention है, तो ये terminologies हम cover करेंगे, इस के लिए telegram group जुरूर हमारा join कर लें, next exam IQ simply search करके join कर लीजेगा, and WhatsApp group भी बनाया गया आपके लिए, especially for the जमुन किशमीर पूलीस experience, उसका link भी description मैं, शुरुआत करता हूँ, बिल्कुल basic से करेंगे, अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा, वहीं से मैं start करूँगा, but MCQ format मैं क करूँगा, ताकि आपको exam में, देखो ये सारे questions, GKSSB, कि मैं previous exams को refer कर रहा हूँ, क्या pattern है, क्या questions पूछता है, वो सब चीज़े दियान में रखके, ये सारे MCQ series में आपके बना रहा हूँ, काफी beneficial रहने वाली है, आपके exams के लिए, पहला question है, which of the falling is considered as a brain of computer, brain of computer, ब्रेन GKSSB, ये भी question पूछ देता है, वो कोई बड़ी बात नहीं है, पूछता है, ऐसे-से basic सवाल, GKSSB, कोई पता नहीं है, अभी आपका 10th qualification है, तो it's not something, you know, unbelievable कि ऐसे question नहीं पूछें, straight forward question पूछेंगा, but we have to prepare for the worst scenario, अच्छे scenario के लिए तो prepare करना ही करना है, कुछ गलित भी हो computer कहीं पूछ जाता है, father of modern computer, okay, modern जहां term use होगा, आपका answer बन जाएगा, Alan Turing, Alan Turing, ये basics आप यहाद रखें, CPU में भी बात करें, इसमें arithmetic logic unit होता है, ALU होता है, जो arithmetic operations करता है, and control unit होता है, ये दो important components रहते हैं, CPU में, okay, बाकि brain of the computer क्यों बोला जाता है, क्योंकि सारे important processing task, वो स सारे सारे आपका computer करता है, okay, यानि की CPU करता है, जो brain इसलिए हम बोलते हैं, computer के बारे मैं बताऊंगा, जैसे आप computer आप on करते हैं, इसमें कुछ important terms हैं, जो मैं आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि मैं MCQ में तो लाया हूं, बट जो चीज़े important है, जो exam में question पूछे जाते ह आपको बताना, देखो, computer जब आप on करते हैं, हाँ, यहां में ज्यादा बैटर आपको explain करते हैं, पहले मैं जो चीज़े मैं आपको बताना चाहता हूं, फिर यह question आप खुछ समझ आएंगे, देखो, जब हम computer on करते हैं, basically computer के अंदर होते हैं, you know, एक warm booting बोलते हैं, एक cold boot basically, क्या यह booting होती है, basically, अब यह क्या आपको समझ आ रही है, यह क्या है, but you will relate, पहले मैं explain कर लेता हूं, देखो, जब आप computer को on करते हैं, computer के अंदर होता है, आप BIOS, computer के अंदर होता है, basic input and output system, क्योंकि जब computer का आपने on किया, CPU on किया, तो वो कुछ time लेता है, 10-15 seconds, वो हो start हो रहा होता है, switch on हो रहा होता है, तो फिर उसके बाद आपका computer properly work करने लग जाता है, यह मैंने आपको इसलिए बताया, क्योंकि जब हम computer on करते हैं, तो उसको हम बोलते है, cold booting, जिसमें basic input and output system load होता है, फिर आप computer को कही बारी देखिएगा, जब आप computer को restart करते हैं, जब आप computer को restart करते हैं, वो जल्दी on हो जाता है, ऐसा क्यों होता है, वो फिर से time क्यों नहीं लेता, क्योंकि अगर आपने restart किया, because जो basic and input output system है, जो first main चीज़ है computer की, वो already on होती है, मैं आपको यह बता रहा था, ताकि आप इस question पर आते हैं, देखो, what type of memory is non-volatile and stores data permanently even if the computer is turned off, देखो, यह important point है, अगर आप अपना computer बंद भी कर देंगे, आपका computer अगर बंद भी हो जाएगा, तो वो data वहीं का वहीं रहेगा, answer is, रोम, अब मैं थोड़ा से explain करूँगा, एक मिनिट लोगा, क्योंकि यह concept आपको पता होना चाहिस में, देखो, दो type की important memories होती है, एक हो रोम, non-volatile memory वो होती है, जो remain वहीं रहती है, अगर आप सोचो कि BIOS, basic input and output system में computer का उड़ जाए, light बंद हो जाए, और computer अचानक से बंद हो गया, BIOS, basic input and output system, जो computer का operate करता है, वो ही बंद हो जाए, तो फिर क्या आपका computer, computer रहेगा, तो खाली डबबा बन जाएगा, इसलिए वो non-volatile memory में save होता है, question मैं भी यही पूछ रहा है, कि इसमें से कौन सी memory है, जो non-volatile, जो permanent है, अब देखो BIOS अगर उड़ गया, suppose करो उड़ गया, तो फिर तो computer तो कुछ भी नहीं वचा, computer तो फिर काम ही नहीं करेगा, तो इसलिए दो memories होती है, अब volatile memories, आपको PPT पे slides ब किया होगा, अब काम ही कर रहें गोई, volatile जो delete हो जाएगा, वो RAM की full form है, random access memory, BIOS जो basic input and output system मैं आपको बताया, वो है, रोम की example, जिसमें आपका computer का firmware, computer के operating system, जो महीं चीज़े यहां save होती है, क्योंकि अगर यह उड़ गे, light बंद हो गई, तो suppose करो, फिर तो computer खराब हो गया चले गा ही नहीं, तो यह मैंने आपको इसलिए यहां तक लाने के लिए, यह basic सी चीज़ आपको मैंने बताई, इसका जो correct answer है, अब RAM और ROM को भी हम further divide करते हैं, उसके different types होते हैं, RAM के भी, static RAM, उसके बाद ROM की बात करें, programmable, RAM ROM है, EP ROM है, वो मैं आप explain करूंगा with time, don't worry, but यह basic आपको बताना था, कि volatile क्या है, जो delete हो जाएगा, जो उठ जाएगा, non volatile जो permanent रहेगा, example मैंने अच्छे आपको बता दी, तो यह बस वही लिखा है, जो मैंने आपको बता दिया, आगे बठते हैं फिर, देखो हाँ, एक चीज़ ओर important, मैं आपके लिए especially, आपके लिए classes में स्टार्ट की है, मैंने computer section की, अब computer section की classes का मैं सारी cover करवाँगा, क्या सारा computer करवाँगा, इसके लिए मुझे आप लोगों का response तो चाहिए, मुझे पता तो होना चाहिए, क्या आप लोगों को हमारे videos पसंद आ रहे हैं या नहीं, तो मैं आज की इस video का, देखो computer का, GS section दो पता चल जाएगा कि आपको वीडियो अच्छे लगे हमारे computer का वीडियो अच्छा लगा, आप चाहते हो कि मैं आपका सारा का सारा IMC की format, computer section भी cover करवाँगा, तो 300 likes का target है, ये मेरे को achieve कराना है, तब ही मैं इसके next part भी लाँगा, क्योंकि काफी hardware के लगता है, ऐसा नहीं ह उसके बाद आपका joystick आप क्या आगया, microphone आता है, जिसे मैं भोल रहा हूँ computer को दे रहा हूँ input, तो ये example से input के, इस में से input device के example पूछ रहा है, तो input यानि की keyboard, keyboard आप type करते हैं computer में, तो वो input दे रहे है, monitor से आप सामने देखते हो, आपको screen दिख रही होती, output की example है, printer से पूंते हो, बाहर आपको कुछ मिल रहा होता है, तो keyboard से आप enter कर रहे होता है, keyboard तो आपको दिखा थोड़ी रहा है, कुछ, आप तो type कर रहे हो, इस में computer को कुछ बता रहे हो, तो वो example है, input की, कुछ examples में यहाँ picture में आपको दिख रही है, यहां से आपको थोड़ी बैटर अगे बढ़ते हैं, यह वो ही लिखा है, जो मैं आपको बता रहा हूँ, explanation देखने की जरूट भी नहीं पड़े की, क्यों मैं ऐसे आपको बता रहा हूँ, बाद में PDF में देख लेना, which type of software directly manage and control the hardware component of the computer, देखो, इसका जो correct answer है, वो है जी, आपका operating system, अब यह क्या है, intermediary है, between the user and the computer, operating system के बिना कुछ भी नहीं कर सकते है, between the user and the hardware, operating system ही है, जो पूरा आप कह सकते हो, operating system का एक पार्ट होता है, जिसको हम करनल बोलते हैं, वो heart of the operating system बोला जाता है, उसके बिना कुछ भी नहीं हो सकता, heart of the operating system, मैं आपको सब चीज़े बता हूँ, आप भी टाइ तो समझ लोगे, without operating system कुछ नहीं होता है, इस type of software है, directly manage it, control the hardware components of the computer, यह आपका operating system, first operating system के मेरी एक्जाम में पूछ देता है, वो हो था, general motor operating system, GIGMOS, general motor operating system, IBM, computer में इसको पहली बार चलाया गया था, okay, Gary Kildal, G-A-R-Y-K-I-L-D-A-L, आप सर्च कर ले न, अगर आपको spelling में एर रहा था कि मेरी, Gary, G-A-R-Y-K-I-L-K-I-L, मेरा न, माउस बेसिकली प्रोपल चल नहीं रहा है, मैं लेने की सोच रहा हूँ, एक दू दिन तक मैं digital pen भी पर्चेस कर लूँगा, तो फिर प्रोपरली आपको मसा आएगा देखने में, इसका अंसर operating system है, without the falling is the smallest unit in computer, सबसे स् of computer, data on the computer, the bit can hold only two values, that is zero and one, bit में दो ही values आ सकती हैं, जो zero and one की form में करता है, the bit are usually assembled in groups of the A to form a byte, 8 bit बना के बनाते हैं, एक byte, अगर हम बात करें, एक byte बन गया, फिर उसके बाद अगर हम बात करें, 1024 byte मिल के बनाते हैं, एक के बी, उसके बाद जब एक MB होता है, उसमें होते है 1024 kilobytes, तो यह पूरा आपको सामने में डिटेल लिखे हैं, यह आप बात में जब PDF देखेंगे, तो काफी आप अच्छे से explain कर बाएंगे, आप समझ पाएंगे, 1 kilobyte में होते हैं 1025 bytes, अब इसके बाद इसका 1 MB, 1 MB में होते हैं 1024 kilobyte, 1 GB में 1025 MB, 1 TB में 1024 GB, यह आपको नेटवर्क का सबसे बड़ा एक्जामपल है, जो अभी Wi-Fi, wireless fidelity, Wi-Fi, इसका बागी मैंने जो different networks है, personal area network exam में question directly पूछता है, personal area network की example बताओ जी यह है Bluetooth, 10-12, 15 meter की range होती है, land की example में बता रहा हूँ, Wi-Fi जो मैं आपको बताई, man भी होता है, metropolitan area network जिसमें एक local telephone company इसके best example है, wide area network की बात करें हैं तो different globally different countries को connect करता है, यह you know global आप जो connect करें वो van की example है, सबसे बड़ा network की, internet की आपकी सबसे बड़ी example आगे, जो globally हमें connect करता है, आगे बढ़ते हैं, which device is responsible for converting digital signals into analog signals, so analog signals को digital and NYC वर्सा करता है, analog को digital में भी करता है, digital को analog में भी करता है, तो किस की बात कर रह हैं, यह directly question पूछता है, यह modem, यह modem करता है, यह आपको याद रखना है, आगे बढ़ते है, URL की full form क्या है, यूरल की full form है, uniform resource locator, option number A is the correct answer, यह कैसे बिदा फेवरिट question है, यह कहीं बढ़ी exam में question पूछता है, पिछले 10 exam उठा होगे, उसमें से 6 exam में यह question पूछा हुआ ह यह कि आपको भी यह पूछ देगा, तो इसलिए असान लगता है, बच्चे जल्दवाजी में देखते हैं, यह असान है, तो uniform register locator लगा के आ जाते हैं, यह ऐसा होता है, यह चीज़े हो जाती है, बट जल्दवाजी नहीं करना है, अपने mock test जब आप देंगे ना, तो वो आपको इसमें, आपको यूस्ट हो गरेंगी, what is the purpose of a firewall in a computer network, तो firewall का क्या objective क्या होता है, इस type of you know protector, जो हमें बचाता है, unauthorized access से, तो यह है जी अपका, to block the unauthorized access, यह आप याद रुखे, details मैंने बताया आपको, विच्छो तो following is an example of system software, system software के example क्या है, एक application software होता है, एक system software हो software तो directly हम यूज करते हैं, जैसे आप Microsoft Office यूज कर रहे हैं, MS Word यूज कर रहे हैं, Adobe Photoshop यूज कर रहे हैं, तो यह examples है application software के, but system software तो directly हम यूज नहीं करते, वो होते हैं, you know, operating system, तो इसमें example कौन सी है, वो Windows operating system, जो inside, behind the scenes जो कहां कर रहा होता है, system software हम इसे बोलते हैं, तो Google Chrome क्या application software है, this is the example of search engine, Google Chrome, इस question का जो correct answer, option number C, okay, which component stores frequently assist data to improve processing speed, you know, आप computer चला, आप मोबाइल चला रहे होते हैं, आपकी cache memory में देखते हैं, जो आपने frequently visits के हैं, साइट वो उसका data रहता है, बस वो यह question बोच रहा है, तो कहां पर होता है, आपकी recently यह होता है, cache memory, you know, cache memory and register कहेंवा सबसे fastest memory, अगर आप से पूच दे, सबसे fastest memory registers होते हैं, register are considered as the fastest memory, यह आप याद रखें, जब register की बारी आएगे, पर memories पढ़ेंगे, वो detail में आपको बताऊँगा, अभी जो चीज़े मुझे बाहर ही याता हो, मैं आपको बताऊँगा, विज़े तो falling is a volatile memory, volatile memory वो होती है, जो जल्दी, you know, उड़ जाती है, basically, volatile हो जाती है, तो इसमें से hard disk वली भी non-volatile है, SSD, यह आपका solid state drive भी non-volatile है, ROM तो non-volatile high है, RAM की बात कर रहे है, random access memory, example of volatile memory, यह delete हो जाता है, आपके systems वगएरा, अगर आप इसको save नहीं करेंगे, system से, यह वही है, which of the falling protocol is used to transfer files over internet, कौन सा protocol use होता है, this is file transfer protocol, FTP, directly full form भी पूछ देता है, file transfer protocol, you know, transfer कहने के लिए, from one place to another, HTTP के full form पूछ रहा है, यह question easy लगता है, बट यह question कहीं बारी हम गलत करके आ जाते हैं, तो इसका जो correct answer है, hypertext transfer protocol, hypertext transfer protocol, कहीं बारी HTTPS भी पूछ देता है, अगर S साथ में होगा ना, तो उसमें secure answer हो जाएगा, secure एक add होता है, बागी same ही रहाता है, इसका जो correct answer, option number A, hypertext transfer protocol, is the correct answer for this question, which of the following is not an operating system, तीन, you know, operating system है, इसमें, बट एक, एक language है, यह सारे के सारे operating system है, Linux, Windows, यह सब operating system है, बट पाइथान, पाइथान एक language है, you know, जैसे C है, जावा है, पाइथान एक language है, तो यही पूछ रहा था इसमें से, कि इसमें से, इसमें से operating system कौन सा नहीं है, पाइथान, अगर आपको थोड़ा भी पता होगा, तो आप easily answer कर सकते है, अगर आपको यह नहीं पता होगा, Linux नहीं पता, पर आपको यह पता है कि, पाइथान एक language है, तो इसलिए, additional चीज़ें जो बताती है, बताई जाती है, वो पढ़ी जाती है, वो purpose है, to identify a device on the internet, IP means internet protocol, इसका objective है to identify a device on a network, so option number B is the correct answer for this question, what terms refer to a malicious software, malicious software के एक term है, basically malicious software, you know, जब हम virus and antivirus पढ़ते हैं, तो उसमें malicious software के अगर हम बात करे हैं, तो malware, malware में हम पूरी different virus, basically, you know, different types of virus हम पढ़ते हैं, Trojan virus है आपका आगया, phishing virus, तो वो सारे का सारा malicious software के टेगरी में आता है, तो ये malware है, इस type of malware, what does AI stands in computer science, तो AI की full form किया है, artificial intelligence, सभी आप इसका easiest answer कर सकते हो, but additionally, इसमें क्या चीज़े आपको याद अख नहीं है, father of AI, you know, father of AI, John McCarthy बोला जाता है, Dennis Ritchie भी आप याद रखे है, father of C language, C language जैसे python एक language है, C एक important language है, exam में कुशन पूछता है, Dennis Ritchie is considered as the father of C language, and John McCarthy is considered as the father of artificial intelligence, ये आप याद रखे है, which of the following storage device has the fastest data assist time, so कौन सा है, इसमें से according to the options, ये storage devices हैं, जिसका fastest data assist time है, तो हो है solid state drive, SSD is the correct answer for this question, याद रखे हैं आप ये question, cloud computing क्या है, cloud computing है, delivering computing services over the internet, आप गर बैठे हो, आप कोई भी services, you know, globally आप ले सकते हो, this is cloud computing, तो ये इसका example है, delivering computing services over the internet, you know, internet को use करके, तो ये था जी आज का हमारा part one, जिसमें मैंने बिलकुल basic आपके कुछ questions शेर की, ये उमीद करूँगा, आपको वीडियो पसंद आया, 300 likes का मेरा जो target है, वो जरूर रेचीव करवाएं, तको मेरी hardware काफी ज़्यादा लग रही है, बट अगर आप response करेंगा, तो मेरे को थोड़ा motivation मेलेगा, ताकि मैं इस तरह की वीडियो ज़्यादा बनाओ, और आपके साथ में इसे share करूँ, तो मिलते हैं फिर next वीडियो में, उमीद करूँ हूँ, next वीडियो आएगा, वो depend करतेगा, आपके likes पे, पड़ाई बिलीव की आएगा, तो हम इसे ज़रूर शेर करेंगे, thank you guys, take care, बाकी सीरीज तो आपके लिए चली रहे है, thank you guys, take care, see you soon, वीडियो, like to करना ही करना है, ट्रेलीग्राम पर जॉइन कर लीजएगा, pdf, whatsapp group भी, description में लिंक का, वो भी join कर लो, thank you, bye, take care.